काम करने का तरीका सबका अलग हो सकता है, लेकिन कुल मिलाकर काम को प्राइमरी प्रेफरेंस दी जाए तो ज़्यादा अच्छा हो सकता है। खैर छोड़िए, चलिए बढ़ते हैं Parle इंडस्ट्रीज़ कंपनी की ओर। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा, जो पार्ले का नाम सुनकर आप जिस कंपनी के बारे में सोच रहे हैं, ये वो बिल्कुल भी नहीं है। आज हम इसके करंट सिनेरियो के बारे में जानेंगे। इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से तो मैं बिल्कुल भी इस कंपनी को कवर नहीं करता। आज शेयर पॉइंट एट एट परसेंट गिरकर सेवन पॉइंट नाइन ज़ीरो पर क्लोज हुआ। बुक वैल्यू 14.5, जबकि स्टॉक फिलहाल 0.54 टाइम्स ट्रेड करता दिखा अपनी बुक वैल्यू से। लेकिन शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखकर लगता है कि प्रोमोटर्स को अपने ही बिजनेस पर भरोसा नहीं था। देखो, ये मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, बाकी सबका अलग हो सकता है। प्रोमोटर्स की होल्डिंग इन एडुकेट 2.12 परसेंट, जो दिसंबर एंड 2020 में 62.32 परसेंट की थी। शेयर प्राइस के गिरने का एक बड़ा रीज़न ये भी रहा। वैसे तो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, लेकिन फंडामेंटली पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी खरी नहीं उतरती, वो आपके सामने भी है। इस कंपनी का primary business infrastructure and real estate और ट्रेडिंग इन वेस्ट पेपर के बिजनेस और उससे जुड़े प्रोडक्ट्स में है। माना कि स्टॉक अभी ओवरबोट जोन में नहीं है, लेकिन स्टॉक का जीएसएम लिस्ट में होना और प्रोज के मुकाबले कॉन्स कहीं ज़्यादा हैं। लास्ट फाइव ईयर्स से कंपनी ने कोई डिविडेंड भी नहीं दिया। देखो, पेनी स्टॉक कहीं ज़्यादा रिस्की होते हैं। कभी भी पेनी स्टॉक की प्लानिंग बनाने से पहले उसकी इन डेप्थ एनालिसिस करनी ज़रूरी है। हमने यहाँ कंपनी की रिसेंट सिचुएशन को कवर किया। बाकी जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.